हो या कुछ और सीटें हो, वहाँ पर लगातार BJP फिलहाल फंसती हुई दिखाई पड़ रही है, क्योंकि रानिया पे तो हर कह सकते हैं पूरे का पूरा मामला खुलकर सामने आ गया। एक तरफ gopal kanda है तो एक तरफ जो रणजीत चौटाला है वो कहते हैं कि भाई मेरा यहाँ पर दखल ज़्यादा, वो कहते हैं मेरा राव इंद्रजीत हो चाहे nayab singh saini हो या फिर खट्टर हो या anil vij हो, एक जो तालमेल दिखाई देना चाहिए वो तालमेल।
नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। anil vij, राव इंद्रजीत सिंह, राव नरबीर और भारतीय जनता पार्टी से ranjit singh chautala, ये वो चेहरे हैं जो भारतीय जनता पार्टी की हरियाणा में विधानसभा चुनाव से पहले मुश्किलें बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। 26 अगस्त को जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी की। पहली लिस्ट जारी करते वक्त भारतीय जनता पार्टी ने पहले 44 नामों को आगे किया। इसके बाद बदलाव करते हुए 15 उम्मीदवारों का नाम आगे भारतीय जनता पार्टी ने पहले लिस्ट में किया। जैसे ही नाम भारतीय जनता पार्टी आगे करती हुई नजर आई तो भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर के बाहर कई नेताओं ने विरोध प्रदर्शन करना शुरू कर दिया, जिसका सबसे बड़ा कारण था कि लिस्ट में उनका नाम शामिल नहीं था। भारतीय जनता पार्टी उन्हें दरकिनार करती हुई नजर आई। जम्मू कश्मीर में जो भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर के बाहर माहौल देखा गया, वही माहौल अब हरियाणा में उत्पन्न हो सकता है, ऐसी संभावनाएं जताई जा रही हैं। जो चेहरे पहले बताए गए वो सीटों की मांगों के तहत कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी पर दबाव बना सकते हैं। anil vij वो चेहरा है जो सीएम पद से लेकर अभी तक अपनी विधानसभा सीट को बचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी के आगे तेवर दिखा रहे हैं। बयानबाजियों के चलते भारतीय जनता पार्टी को ही घेरने में लगे हुए हैं। राव इंद्रजीत सिंह जो केंद्रीय मंत्री नहीं बनाए जाते हैं, जिन्हें सीएम कुर्सी नहीं दी जाती है, और उसके बाद देखा जाए तो अपनी बेटी के लिए लड़ाई लड़ते हुए नजर आते हैं। और साथ ही साथ अहिरवाल क्षेत्र की 7 सीटों की मांग भारतीय जनता पार्टी से करते हुए नजर आ रहे हैं। राव नरबीर सिंह बादशाहपुर सीट की मांग करते हुए नजर आते हैं। ranjit singh chautala जो रानिया विधानसभा सीट की मांग करते हुए नजर आ रहे हैं। मांग विधानसभा सीट की और भारतीय जनता पार्टी की लिस्ट जल्द जारी होती हुई नजर आई। उससे पहले आज चुनाव आयोग की तरफ से एक बड़ा फैसला सुनाया जाएगा कि चुनाव तारीखों में बदलाव होगा या फिर उसी समय पर चुनाव होगा, यानी कि 1 अक्टूबर को। जहां चुनाव आयोग की तरफ से फैसला लिया जाएगा तो वहीं भारतीय जनता पार्टी की उम्मीदवारों की लिस्ट भी कहीं ना कहीं कई चेहरों को निराश भी कर सकती है। इससे जुड़े हुए ही कई तमाम सवाल यहाँ पर बनते हैं। आ, मेरे वरिष्ठ सहयोगी अमन सर मेरे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आ, सर, सबसे पहले anil vij की चर्चा करें और चर्चा करें हम kiran chaudhary की।
kiran chaudhary को राज्यसभा सांसद बनाने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने नाम आगे कर दिया, नॉमिनेशन फाइल भी हो गई है, तय है कि वो राज्यसभा सांसद निर्विरोध यहां पर बन भी जाएंगी। इसके बाद उनकी बेटी श्रुति चौधरी को लेकर चर्चा है कि तोशाम से वो विधानसभा का चुनाव लड़ सकती हैं। यानी कि भारतीय जनता पार्टी एक तरफ तो अपनी ही पार्टी के कई चेहरों को नाराज कर रही है, जैसे कि anil vij, अंबाला कैंट से उनका चुनाव लड़ना अभी भी तय नहीं माना जा रहा। वहीं ये तय जरूर माना जा रहा है कि श्रुति चौधरी तोशाम से चुनाव लड़ेगी। क्या ऐसे में बगावत होती हुई नजर आ सकती है?
देखिए, ज़ाहिर बात है कि अ, कह सकते हैं औरों पर रहम और अपनों पर सितम वाली जो बात है वो लगातार BJP के अंदर अब एक तरीके से आग सुलगाने का काम करती हुई नजर आती है। kiran chaudhary, उनकी बेटी को जिस तरह से BJP ने हाथों हाथ लिया है, तमाम अ, तरह से उनको एक तरीके से कहा जाए कि आते ही चाहे राज्यसभा सीट हो चाहे विधानसभा सीट हो, उनके नामों की चर्चाएं तुरंत शुरू हो गई। अब ऐसे में जो BJP के लिए लगातार कह सकते हैं कि एक मुद्दत से काम कर रहे हैं, एक समय एक कह सकते हैं कि जीवन का एक बड़ा हिस्सा BJP को दिया है, लेकिन जब ऐन वक्त पे उनको कुछ मिलने की बारी आती है तो किसी और का नाम आगे आ जाता है। anil vij इसका सबसे बड़ा उदाहरण है, जो दो बार कह सकते हैं कि बड़े ओहदों पर रहे। आपने देखा 2014 में सरकार बनती है, स्वास्थ्य मंत्री नजर आते हैं, इसके बाद फिर होम मिनिस्टर नजर आते हैं राज्य के। लेकिन जिस तरह से उम्मीद की जा रही थी कि जब खट्टर का इस्तीफा होता है, एक तरीके से dushyant chautala सरकार से अलग होते हैं और तब ये लगा कि BJP अगर सरकार में रहती है तो उसका सीएम पद का, सीएम का जो फेस है वो यहाँ पर बदलता हुआ नजर आएगा। और हर कोई ये बात कह रहा था कि ये चेहरा जो है वो anil vij होने वाला है। लेकिन जब मीटिंग होती है, अनाउंसमेंट होते हैं और जब nayab singh saini का नाम निकलकर सामने आता है तो anil vij बहुत खफा हो जाते हैं, मीटिंग छोड़कर चले जाते हैं। तो इससे आप समझ सकते हैं BJP का जो तालमेल है वो अपने आप में काफ़ी बिगड़ा हुआ दिखाई देता है। आपने शुरुआत में जिक्र किया था जम्मू कश्मीर को लेकर कि जिस तरह BJP ने उत्साह में आते हुए सुबह सुबह एकदम से 44 नामों का अनाउंसमेंट कर दिया कि भाई हमारे जो कह सकते हैं कि जो लोग हैं चुनाव लड़ने को तैयार हैं, और और जिस तरह से जम्मू कश्मीर में तीन चरणों में चुनाव है, 18, 25 सितंबर और 1 अक्टूबर का, लेकिन जिस तरह से BJP एक माहौल बनाने का प्रयास कर रही थी उस माहौल से उसको कुछ ही देर बाद पीछे हटना पड़ता है। और जहां 44 नाम निकलकर सामने आए नाज़मीन, वहां पर दूसरी लिस्ट में सिर्फ 15 नाम निकलकर सामने आते हैं और 15 नामों में भी लगातार अफरा तफरी का माहौल रहता है BJP में, लगातार लोग नाराज रहते हैं। तो आप समझ सकते हैं BJP के लिए राह चुनना उतना आसान नहीं होने वाला। ये तो सिर्फ ट्रेलर है और जब पूरी फिल्म हरियाणा में नजर आएगी उस समय क्या कुछ होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि हम देख रहे हैं कि रानिया सीट हो या कुछ और सीटें हों, वहां पर लगातार BJP फिलहाल फंसती हुई दिखाई पड़ रही है, क्योंकि रानिया पे तो हर कह सकते हैं पूरे का पूरा मामला खुलकर सामने आ गया। एक तरफ gopal kanda है तो एक तरफ जो अरविंद चौटाला है वो कहते हैं कि भाई मेरा यहाँ पर दखल ज़्यादा, वो कहते हैं मेरा दखल ज़्यादा है, और ऐसे में BJP कहीं ना कहीं यहाँ से बेदखल ना हो जाए, ये उसको सोचने वाली बात है। क्योंकि कांग्रेस पार्टी लगातार अपना दबदबा नाज़मीन पूरे हरियाणा क्षेत्र के अंदर बनाती हुई नजर आती है। आपने देखा बीते दिनों जिस तरह से ये बात भी उठती थी कि भाई शैलजा वर्सेस हुड्डा हुड्डा जो ग्रुप है वो आपस में तालमेल नहीं बैठा पा रहे हैं, लेकिन एक मंच पे नजर आते हैं। तो एक मैसेज देने का प्रयास किया जा रहा है कि मुख्यमंत्री चाहे कोई भी बने, लेकिन कम से कम हम साथ खड़े हुए नजर आएंगे और लगातार चुनाव लड़ेंगे। लेकिन BJP की तरफ से अभी तक ये बात का पता नहीं चल पा रहा है कि सब साथ में ही हैं या फिर साथ में होने का जो एक दावा करते हुए नजर आते हैं उसमें कोई सच्चाई नहीं है। तो कुल मिलाकर जो बड़े नेता हैं, चाहे राव इंद्रजीत हो, चाहे nayab singh saini हो, या फिर खट्टर हो या anil vij हो, एक जो तालमेल दिखाई देना चाहिए वो तालमेल का अभाव नजर आ रहा है।
भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में 90 विधानसभा सीटों में से लगभग 23 विधानसभा सीटों पर उम्मीदवारों के नामों की चर्चा पहली लिस्ट में कर सकती है, जिसमें से खुद यहाँ पर nayab singh saini जो मुख्यमंत्री हैं उनकी विधानसभा सीट बदलती हुई नजर आएगी, जहां करनाल से चुनाव अभी nayab singh saini ने जीता।
हम्म।
इसी के आधार पर देखा जाए अब कुरुक्षेत्र की लाडवा विधानसभा सीट से चुनाव nayab singh saini लड़ते हुए नजर आ सकते हैं। तो शाम से जहां पर चर्चा की गई श्रुति चौधरी का नाम आगे चल रहा है, लेकिन वहीं अटेली विधानसभा सीट पर अभी तक भारतीय जनता पार्टी ने तय नहीं किया है। आ, सर आ, अगर हम राव इंद्रजीत की बात करें, वो अपने चहेतों के लिए कम से कम अहिरवाल क्षेत्र की सात सीटों की मांग करते हुए नजर आ रहे हैं, जिसमें नारनौल हो, नागला चौधरी हो, रेवाड़ी हो या अटेली हो, कोसली हो, तमाम ये क्षेत्र हैं, ये सीटें हैं, इनकी मांग राव इंद्रजीत कर रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म।
और खुद ही देखा जाए तो अटेली पर अपनी बेटी आरती राव सिंह को उतारना चाहते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की पहली लिस्ट जो जारी होगी इन नामों में आरती राव सिंह का नाम कहीं नजर नहीं आ रहा। क्या लगता है अगली लिस्ट में होगा या फिर भारतीय जनता पार्टी नए चेहरों पर दाव जरूर लगा रही है, लेकिन दूसरी पार्टियों के तहत जो बगावत करते हुए नजर आए हैं, लेकिन 2014 से आरती राव सिंह इंतजार करे, क्या लगता है आपको?
देखिए, बिल्कुल जाहिर सी बात है कि यहाँ पर राव इंद्रजीत बारंबार ये बात कहते रहे हैं कि भाई हरियाणा में सबसे बड़ा अगर BJP का कोई लीडर है तो वो राव इंद्रजीत है और मुख्यमंत्री कोई बनना है कि सबसे अधिक काबिल है तो वो खुद अपना नाम लेते हुए नजर आते हैं। लेकिन जिस तरह का सिनेरियो बन रहा है, जिस तरह की स्थिति बन रही है, ऐसे में क्या उनकी बेटी आरती को अटेली से सीट मिल पाएगी, ये अपने आप में बड़ा सवाल बनकर आ रहा है। क्योंकि जो पहली लिस्ट आने वाली है, आपने सही कहा, उसमें काफ़ी हद तक ये साफ होता हुआ दिखाई पड़ रहा है कि आरती का नाम उसमें नहीं है। तो हालांकि अभी एक दो लिस्ट और आएंगी क्योंकि अभी एक अक्टूबर को चुनाव है, तो ऐसे में लेकिन तैयारी ज़रूर BJP को करनी पड़ेगी। जितनी जल्दी प्रत्याशी अपने अनाउंस करेंगे और प्रत्याशी को भी तैयारी करने का मौका मिलेगा। लेकिन यहाँ पर जिस तरह से हम पूरा माहौल देख रहे हैं, जिस तरह BJP के अंदर लगातार तनातनी का कह सकते हैं एक दौर देखते चले आ रहे हैं, क्योंकि बीते चार पाँच महीने से लगातार जो बड़े लीडर्स हैं एक साथ होने का दिखावा तो करते हैं, लेकिन एक साथ वो नहीं है। आप देखिए anil vij किस तरह से अपनी डीपी से मोदी का परिवार का वो हटा देते हैं। इसके अलावा राव इंद्रजीत कहते हैं कि 40-45 मेरी मुट्ठी में विधायक है, मैं जब चाहूँ सीएम बन सकता हूँ। इसके अलावा nayab singh saini कहते हैं कि भाई मेरे अंदर वो काबिलियत है, मेरे अंदर वो ताकत है, मैंने जो काम किया उसके मुताबिक जनता मुझे पचास साठ सीट देने को राजी है, यानी कि सब अपना अपना गुणगान करते हुए नजर आते हैं और खट्टर तो फिलहाल कोई सीन में दिखाई नहीं पड़ते। तो ऐसे में जो बड़ी जमात है BJP की वो एक कदम पीछे हटती हुई दिखाई पड़ती है, जो BJP के लिए सबसे अधिक नुकसानदायक साबित होने वाला। वहीं कांग्रेस पार्टी की बात करें तो भले ही शैलजा हुड्डा ग्रुप की नहीं बनती, लेकिन देखिए कई बार आपको अंदरूनी बहुत सारे ऐसे मतभेद होते हैं जो जाहिर बात है कि हर कोई चाहता है कि बड़ा पद मुझे मुझे मिले, बड़ा पद मुझे मिले, लेकिन देखिए मुख्यमंत्री तो कोई एक ही बनेगा। इसको लेकर आपस में अगर लड़ाई होगी तो शायद जो चीज़ मिलने वाली है वो भी नहीं मिल पाएगी। तो शायद कांग्रेस पार्टी ने इसको तय किया कि चलिए जब मौका आएगा तो मुख्यमंत्री का नाम तय कर लिया जाएगा, लेकिन अभी हमारा सबसे पहला काम है किसी भी तरह से सत्ता को हासिल करना, ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जीतना। और जो सर्वे भी आ रहे हैं वो भी ये बता रहे हैं कांग्रेस पार्टी को लगभग पचास से साठ सीटें हरियाणा में इन चुनावों में मिल सकती हैं। तो ये देख के चलिए कि कांग्रेस वर्सेस जो BJP का मुकाबला है वो एक तरफा ना सही बल्कि ये ज़रूर कहा जा सकता है काफ़ी हद तक कांग्रेस पार्टी की तरफ झुकता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में BJP ने अगर आपस का कलह ख़त्म नहीं किया, आपस का मनमुटाव उसने दूर नहीं किया, तो यहाँ पर उनकी बहुत बड़ी हार हो सकती है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी ने हरियाणा के अंदर उन तमाम मुद्दों को उठाकर रखा है जो BJP के लिए सबसे अधिक कह सकते हैं दुखती रग पे हाथ रखने वाला हो सकता है। अग्निवीर योजना को लेकर लगातार कांग्रेस पार्टी हमले कर रही है, किसानों के ऊपर जो BJP ने लगातार हमला वर होती रही, लगातार उसने हमले किए, उसके ऊपर बात कर रही है। अगर हम एमएसपी की बात करें, तमाम ऐसी चीज़ों की बात करें जो लगातार बेरोजगारी के मुद्दों की बात करें, जो हरियाणा लगभग देश में कह सकते हैं सबसे अधिक बेरोजगारी के नाम के ऊपर आता है, तो ऐसे कई ज्वलित मुद्दे हैं इसको लगातार कांग्रेस पार्टी भुनाने का प्रयास कर रही है, लगातार उनको हवा देने का प्रयास कर रही है और ये मुद्दे जो हैं कांग्रेस पार्टी को सत्ता में ला सकते हैं और वहीं BJP को सत्ता से बाहर कर सकते हैं।
एक छोटा सा सवाल सर कि अगर कांग्रेस पार्टी सत्ता में आएगी तो क्या यहाँ पर जननायक जनता पार्टी का भी समर्थन होगा? क्योंकि dushyant chautala ने हाल ही में कहा है कि भारतीय जनता पार्टी का साथ लेना और साथ देना सबसे बड़ी गलती थी, लेकिन वो इंडिया अलायंस की तरफ जाने के लिए तैयार होंगे लेकिन कभी भी एनडीए की तरफ नहीं जाएंगे।
हम्म। जी।
क्या dushyant chautala इस बार भी किंग मेकर की भूमिका में नजर आ सकते हैं?
देखिए, जाहिर बात है कि dushyant chautala कहते भी हैं कि दूध का जला जो छाछ भी फूंक फूंक पीता है, उनको पता है कि अगर यहाँ पर BJP के साथ जाते हैं तो जो रही बची साख है वो भी ख़त्म होती हुई नजर आएगी। आपने देखा कि उनके लगभग छः सात विधायकों ने उनका साथ छोड़ दिया, दो तीन विधायक वो उनकी माँ और इक्का दुक्का विधायक और नजर आते हैं, तो पार्टी में मिला जुला कर स्थिति उनके लिए बहुत ख़राब है। ऐसे में अगर कांग्रेस पार्टी का सहारा उनको मिलता है तो हो सकता है अपनी पार्टी को दोबारा वो कह सकते हैं हरियाणा के अंदर मजबूत करने में कामयाब रहें। लेकिन हाँ, ये बात सही है कि एनडीए की तरफ शायद वो नहीं जाएंगे, क्योंकि किसानों के मुद्दे पे जिस तरह से वो खामोश रहे, किसानों को ही जिस तरह उन्होंने गलत ठहराया, उसका उनको खामियाजा भुगतना पड़ा कि उनका एक भी प्रत्याशी लोकसभा चुनाव में फाइट में नहीं था। अगर विधानसभा चुनाव में कुछ सीटें जीतना है तो तमाम जो किसान हैं उनके सामने जाना पड़ेगा, उनसे बोलना पड़ेगा कि मैं आपके साथ हूं और एक माहौल अपने लिए बनाना पड़ेगा। कांग्रेस पार्टी की तरफ अगर वो आते हैं और दो चार सीटों पर कांग्रेस पार्टी को चुनाव लड़ने का मौका देती है तो कहीं ना कहीं अपनी साख बचाने में dushyant chautala कामयाब रह सकते हैं।
अब ये देखना होगा कि चुनाव से पहले अब भारतीय जनता पार्टी कब तक लिस्ट जारी करती है और कांग्रेस पार्टी लिस्ट जारी करेगी तो क्या भारतीय जनता पार्टी पर वो भारी पड़ती हुई नजर आएगी? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के अंदर ही दिग्गज चेहरे हैं जो भारतीय जनता पार्टी पर अब दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं और परिवारवाद के खिलाफ हमेशा से भारतीय जनता पार्टी का नारा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के अंदर ही पूरा परिवार नजर आता है। अब हरियाणा में क्या इन्हीं मुद्दों के तहत भारतीय जनता पार्टी फंसती हुई नजर आएगी? आपको क्या लगता है, लोकसभा चुनाव में आधी सीटें हो जाना, क्या हरियाणा में भी नब्बे सीटों को जीतना तो छोड़िए, सत्तर पार का नारा भी इस बार भारतीय जनता पार्टी पूरा नहीं कर पाएगी? क्या लगता है आपको? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।